हेलो फ्रेंड्स, मैं सीमा मलकानिया, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक छोटा सा डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ, जो कि जिसको हम baby sweater में डाल सकते हैं और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में आप डाल सकते हैं, या छोटे बेबी के लिए जो हम सेट बनाते हैं ना, उनमें भी हम उनको डाल सकते हैं और अपने लिए कार्डिगन वगैरह या जैकेट भी उससे बुन सकते हैं। बाकी अगर आपको पसंद आता है तो आप किसी और प्रोजेक्ट में भी उसको शामिल कर सकते हैं। और उसके लिए हम कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं, मल्टी कलर का डिज़ाइन है ये। वैसे मैं दो रंग पे बना के दिखा रही हूँ आपको, लेकिन अगर आपके पास बची हुई ऊन है, थोड़ी थोड़ी है, तो आप उसको इसमें डाल के बना सकते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको चाहिए और नंबर में फंदे, जैसे तीन, पाँच, सात, नौ, इस तरह से आप फंदे डालें तो आपका प्रोजेक्ट में ये बिल्कुल सही से आ जाएगा। और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ फंदे सिलाई पे डाले हुए हैं और दो यहाँ पे थोड़ी सी सिलाइयाँ, दो सिलाइयाँ जो हैं उल्टी उल्टी बुन के यहाँ पे बॉर्डर जैसा बना लिया हुआ है। तो अब हमने यहाँ पे एक फाउंडेशन रो इसमें बनानी है, जो कि हमारी होगी बिल्कुल सीधी सिलाई होगी। यहाँ पे ये पहले फंदे को स्लिप करेंगे और बाकी सारे फंदे जो है ना, इनको सीधी साइड से सीधी सिलाई हम पहली सिलाई इस तरह से इसमें बुन लेंगे। ये पूरी सिलाई ऐसे सीधी ही जाएगी। तो सीधी साइड से हमने एक सिलाई यहाँ पे बुन ली सीधी सीधी। अब उल्टी साइड पे, तो उल्टी साइड पे है फ्रेंड्स। अब हमने जो दूसरा कलर इसमें ऐड करना है ना, तो उसको अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये कलर मैं दूसरा इसके साथ दिखा रही हूँ आपको। और जो मैं वहाँ पे यहाँ पे एक बच्चे का स्वेटर बना रही हूँ ना, उसमें जो कलर है वो हम उसमें ही डाले हुए हैं मैंने, वाइट और ब्लू कलर से बना रही हूँ उसको। तो यहाँ पर देखिए ये पहला फंदा हमने उल्टा बुन लिया और ये सारी सिलाई जो है ना हमारी उल्टी उल्टी बुन के ही हम ख़त्म करेंगे दूसरे धागे से। जो हम दूसरा कलर इसमें ऐड कर रहे हैं उससे हम ऐसे सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। पूरी सिलाई में हम इसको इस तरह से इस कलर को ऐड कर लेंगे। अब देखिए इसमें सारी सिलाई हमने ये उल्टी बना ली, ये धागा जो है इसमें ऐड कर दिया। अब देखिए अब हम सीधी साइड पे हैं, तो अब हमने इसको कैसे बनाना है। तो पहले फंदे को हम स्लिप करेंगे, धागे को घुमा के अपनी तरफ को ले लेंगे और यहाँ पर एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए इस फंदे को, अगले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। अब एक फंदा हमने स्लिप कर लिया, उसके अगले वाला फंदा जो है उसको अब हम उल्टा बुन लेंगे। फिर हम एक फंदा स्लिप कर लेंगे, ऐसे उतार लेंगे बिना बुना, और अगला फंदा ऐसे बुन लेंगे। फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, एक को बुन लेंगे, एक स्लिप करेंगे, एक को बुन लेंगे, एक स्लिप, एक बुनाई कर लेंगे, एक स्लिप कर लिया और एक को हमने बुन लिया। और उसके बाद ये है हमारा लास्ट में एस स्टिच है, तो इसको हमने ऐसे उल्टा ही बुन लेना है यहाँ पे।
तो ये हमारी यहाँ पे पहली सिलाई ख़त्म हो गई। अब हम इसकी आ जाते हैं उल्टी साइड पे। तो उल्टी साइड पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो फंदे हमने बुने थे अब हमने उनको स्लिप करना है। तो ये यहाँ पे देखिए इस फंदे को स्लिप करेंगे, पहला फंदा है, उसके बाद अगले फंदे को भी हमने यहाँ पे स्लिप करना है क्योंकि इसको हमने उल्टा बुना था। अब हम धागे को अपनी तरफ, सॉरी, धागे को हम पीछे ही रखेंगे और ये फंदे को हमने यहाँ पर स्लिप किया था। देखिए इस फंदे को स्लिप किया था ना, इसको नहीं बुना था, अब हमने इसको सीधा बुन लेना है इस तरह से। अब इसके बाद आगे का फंदा स्लिप कर लेंगे और उसका अगला फंदा बुन लेंगे, फिर एक फंदा स्लिप कर लेंगे, उसके बाद अगला फंदा बुन लेंगे। बस एक बार यहाँ से आप देख लीजिए, जैसे स्टार्ट करेंगे ना कि यहाँ से जो फंदा स्लिप किया हुआ है अब हमने उसको बुनना है उल्टी तरफ से, और उसको बुनना है हम आपने उल्टी साइड से सीधा, धागे को पीछे ही रखना है और उसको बुन लेना है। तो अब हमने देखिए यहाँ पे ये फंदे को स्लिप करेंगे और उसके अगले वाला जो है उसको बुन लेंगे। फिर इस फंदे को स्लिप करेंगे। आपको ये वैसे भी अलग ही दिख जाएगा, जो फंदा स्लिप किया हुआ है ना, बिना बुना उतारा था ना हमने, उसको अब हमने यहाँ पर सीधा बुन लेना है इस तरह से। अब इसको इस तरह से स्लिप करेंगे और इसको ऐसे बुन लेंगे। स्लिप करने के लिए आपने ऐसे उतारना है अपनी तरफ को इस तरह से, नहीं तो फंदा आपका घूम जाएगा इस तरह से। तो ये हमारी वैसे देखिए यही दो सिलाइयाँ हैं। उसके बाद हमने अब जो सिलाई बुननी है ना, तो वो हम यहाँ पर पहले फंदे को यहाँ पे स्लिप कर लेंगे और धागे को पीछे कर देंगे, और ये जो फंदे जितने भी फंदे हैं इन सबको अब हमने सीधा सीधा बुन लेना है इस तरीके से। जिसको हमने बिना बुने उतारा है अब हमने उसको भी बुन लेना है, और जिसको बुन लिया था उसको तो बुनना ही है। तो अब हमने इसी तरह से सारे फंदों को सीधा सीधा बुन लेना है सीधी साइड से। ये डिज़ाइन बहुत खूबसूरत लगता है फ्रेंड्स, बारीक बारीक डिज़ाइन है, बहुत ही अच्छा लगता है। दो रंगों में बनाओगे तो भी बहुत अच्छा लगेगा और मल्टी कलर में बनाओगे तो भी बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए, तो इस तरह से आपका डिज़ाइन आ गया। अब हम फिर इसकी उल्टी साइड पे आ जाते हैं और अब हमारा ये डिज़ाइन जो है ना, ये सिलाइयाँ ख़त्म हो चुकी हैं, एक डिज़ाइन ऐसे डल गया है हमारा। तो अब हमने क्या करना है, अब हम दूसरा डिज़ाइन, दूसरा धागा यहाँ पे आपका जो मेन कलर है इसको अब हम यहाँ पे डालेंगे। तो ये उल्टी साइड पे ही है, तो ऐसे हमने सारी सिलाई जो है उल्टी उल्टी यहाँ पे बुन लेनी है, क्योंकि धागा हमारा चेंज हो जाएगा और उल्टी साइड पे हमारा ये बुना धागा जो है इसमें लग जाएगा। तो इसी तरीके से इस सिलाई को हम सारी को उल्टा उल्टा बुन लेंगे।
बहुत ज़्यादा सिंपल है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत भी है। तो एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स, और वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो ये देखिए, ये धागा हमारा दूसरा धागा यहाँ पे हमने लगा लिया। अब हमने इसको भी सेम उसी तरह से करना है। पहले फंदे को स्लिप किया, धागे को अपनी तरफ घुमाया, एक फंदे को उल्टा बुन लिया, एक फंदे को बिना बुने उतारा और उसके अगले वाले को बुन लिया, फिर एक फंदा बिना बुने उतारा, उसके अगले वाले को बुन लिया, फिर बिना बुने उतारा, फिर अगले वाले को बुन लिया, बिना बुने उतारा, उसके अगले वाले को बुन लिया, बिना बुने उतारा, उसके अगले वाले को बुन लिया। ऐसे ही हमने ये सारी सिलाई जो है ख़त्म करनी है। ये देखिए इस तरह से। अब उल्टी साइड पे कैसे है देखिए, ये दो फंदे हैं, इनको हमने यहाँ पे इसको स्लिप करना है, इसको भी स्लिप करना है और इस फंदे को हमने बुन लेना है, फिर इसको स्लिप करना है, इसको बुन लेना है, इसको स्लिप करना है, इसको बुन लेना, बस उल्टी साइड से ऐसे है और बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो यहाँ पे देखिए ये तो एज वाला स्टिच है, इसको हमने वैसे ही स्लिप करना है। उसके बाद ये फंदा बुना था तो इसको वैसे ही उतार लिया। अब धागे को आगे रखना है उसी साइड को और उसके अगले वाला है उसको हमने बुन लिया। इस फंदे को आप ऐसे उतारें जो उतारने वाला है, ठीक है, और उसके बाद ऐसे बुन लिया, फिर इसको उतार दिया, स्लिप कर लिया, इसको बुन लिया, इसको स्लिप कर लिया, इसको बुन लिया, इसको स्लिप कर लिया और इसको बुन लिया, इसको स्लिप कर दिया, इसको बुन लिया, एक स्लिप कर दिया और लास्ट में इसको बुन लिया। तो ये हमारा देखिए डिज़ाइन यहाँ पे बन गया। अब हम फिर से सीधी सिलाई देंगे और ये डिज़ाइन हमारा जो है वो क्लोज हो जाएगा। अब फंदे को स्लिप किया, धागे को पीछे किया और पूरी सिलाई हमने सीधी सीधी बुन ली इसी तरह से। तो इस डिज़ाइन को ना बिगनर्स भी डाल सकते हैं, आप ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से। तो ये सारी सिलाई सीधी ही बुन के ख़त्म करेंगे। अभी देखिए फ्रेंड्स आपका डिज़ाइन इस तरीके से बन के आएगा, एक चेन जैसी बनेगी इसमें, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगी। तो यहाँ पे देखिए मैं एक बच्चे का प्रोजेक्ट बना रही हूँ, ये एक baby sweater यहाँ पे बना रही हूँ मैं, बेबी कार्डिगन। तो ये जैसे ही बनेगा मैं आपके साथ इसको शेयर करूँगी, तो जल्दी ही मैं शेयर भी करने वाली हूँ, नेक्स्ट वीडियो में आपको इसको ही शेयर करने वाली हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ये यही डिज़ाइन यहाँ पे डाला है। तो आपका डिज़ाइन भी कुछ जब बन के आएगा ना तो इसी तरीके से बन के आएगा। आप कोई भी दो कलर आप बना लें, जो कलर आपको पसंद हो। तो ये था मेरा आज का डिज़ाइन, कैसा लगा आपको मुझे ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं एक और वीडियो में जल्दी ही। Thank you.